साइकलोजी एक बहुत डिफ्रेंट चीज है एक कम्प्यूटर जितना तेजी से काम करता है उससे हजार गुना तेजी से हमारा दिमाग काम करता है कम्प्यूटर और दिमाग में एक चीज बहुत ज़्यादा कोमन है और वो ये कि कम्प्यूटर भी कमांड पर चलता है और हमारा दिमाग भी हमारे थुरू दी गई कमांड ही फोलो करता है आप जो भी उसे बोलोगे वो वैसा वैसा ही काम करना शुरू कर देगा यही वज़ा है कि कई लोगों का ब्रेन वोश करके उनके दिमाग में ऐसी चीज़े डाल दी जाती है जो वो शायद कभी मानना नहीं चाते थे या मानते नहीं थे आज मैं आपको ऐसी ही कुछ बाते बताने बाला हूँ ज्यादा काम लेती है रिसर्च की हिसाब से अगर आप सिर्फ बैटे हुए हो मतलब आपने ऐसा कोई काम नहीं किया जो वाकई आपको ठका सके या जिसमें आपके बहुत ही ज्यादा फोकस की नीड हो तो इसके बहुत कम चांस है कि आप कुछ क्रेटिव कर पाएंगे और आप बहुत फोकस करके किसी काम को कर रहे हो और फिर सड़नली आपको याद आया कि यार वो चीज भी तो हो सकती है तो ये एक्स्ट्रा क्रेटिविटी निकालना ये कभी भी सिर्फ शांत बैटे बैटे नहीं होता अब जैसे कोई आदमी बहुत ब्यूटिफुल पेंटिं में जो वाकई लोगों को चौका दे मगर कुछ भी दिमाग में नहीं आता फिर ये उसे छोड़ कर अपना कोई और काम करने लगता है यानि दूसरी पेंटिंग को बनाना जो बाकी पेंटिंग से उनमें रंग करना ये सब शुरू कर देता है अब जब ये ऐसा कर रहा होता तो इसका दिमाग दोड़ ना शुरू कर देता है और सड़ली इसे एक थौट आता है कि यार ऐसा बनाता हूँ और फिर इसने एक ऐसी पेंटिंग बनाई जिसमें समाच की अच्छाई और बुराई दोनों साफ नजर आई इसने बनाई एक नदी और नदी में डूपती और और उस औरत को बचा रहा है कुटा अब ये तो हो गया इमोशन फिर गुस्सा दिखाने के लिए इसने उसके पास बनाई लोग लोगों की भीड के हाथ में मोबाईल जो उसकी मदद करने के बजाए इस हाथ से को रिकॉर्ड कर रहे थे इस पेंटिंग ने वाकि सब को चौ जो उन्हें नींद में याद आती है यानि वो ठक कर सो रही होते है तो जब सोने से पहले का वो वक्त होता है ना जिसमें हमारी आँके खुलती भी है और बंद भी होती रहती है तो उसमें उन्हें कुछ धुन याद आई और उन्होंने वो मोबाईल में गुन-गुना कर र पागता पसंद करता है जो हमें इग्नोर करें और जो हमारे साथ रहना चाहते हैं उसे वो इग्नोर करना शुरू कर देता है क्योंकि उसे ऐसा फील होता है कि ये तो है ही मेरे पास मुझे तो वो चाहिए जो मेरे पास नहीं है अब क्योंकि हमने अपने माइंड को बच्पन स प्लीज अपने माइंड को हर बार उन चीजों से उन लोगों से रूबरू करवाओ जो अभी आपके साथ है और आपके लिए बहुत सेफ और अच्छे लोग हैं आपके बार बार अपने आसपस की चीजों पर प्यार को दिखाने से आपका माइंड आपको अपनी ही लाइफ में खुश रहना सिखा देगा इसके बाद है थोड़ी अजीब बात और वो यह कि हमारा माइंड जो हमारी मदल टंग है उससे अलग लेंग्वेज में कुछ सोचें तो हमें काफी सही डिसीजन लेने में मदद करता है ऐसा बहुत सारी रिसर्च में देखा गया है कि जब आप किसी और लेंग्वेज में सोच कर डिसीजन लेते हैं तो आपका माइंड सही फैसला लेने में मदद करता है तो please कोई और language भी जरूर सीको और फिर कोई फैसला लेकर मुझे comment में जरूर बताना कि आपके कितने फैसले बिल्कुल सही निकले इसके बादे हम restaurant में, cafe में waiters को किस तरह से treat करते हैं ये दिखाता है कि actual में हमारा nature कैसा है इस rule को the waiter rule कहा जाता है इसमें ये देखा जाता है कि आप दूसरे लोग जो आपकी नजर में सिर्फ एक waiter है उन्हें आप किस तरह से treat करते हैं असल में हमारा nature हमें राजा और भिकारी का दर्जा देता है हमारा पैसा नहीं पैसा आता जाता रहेगा मगर आपका nature आपके personality ये ना कोई ले पाया है और ना ले पाएगा तो अगर किसी चीज़ पर काम करना है तो पहले इस चीज़ पर काम करो इसके बाद है ऐसा काम करना जो आपको डराता है यानि ऐसे dream पूरे करना जिन से आपको डर लगता है ये एक ऐसी चीज है जो आपको सबसे ज्यादा खुश रखती है आपको जब भी कोई ऐसी चीज करने का मौका मिले जिसमें थोड़ा रिस्क होता है जिसमें खत्रा रहता है तो वो चीज करने के बाद आप वाकई खुशी जैसा फील करते हैं अब इसको करने के लिए गलत रास्ता मत पकड़ लेना ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप अपने ड्रीम पूरे करने के लिए थोड़ा रिस्क जरूर उठाओ उसके बाद जो आपको खुशी मिलेगी उसका कोई मुकाबला नहीं होगा दोस्तों उम्मीद है ये बात ये वाकई आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी इन्हें सुनने के बाद आपको काफी अच्छा फील होगा वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करो और कमेंट करके मुझे जरूर बताओ कि आपको ये बात है कैसी लगी इसके साथी मेरे साथ इंस्टागराम पर प्लीज जुड़ो ताकि मेरी हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले इंस्टागराम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौझूद है तो अभी के लिए बस इतना ही मैं मिलूँगा आपसे नए वीडियो के साथ तो अब तक के लिए धन्यवाद